आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत कार्यक्रम जिले की चिट्ठी में आज आप सुनेंगे खरगोन जिले की चिट्ठी। आलेख आशुतोष पुरोहित, वाचन स्वर राना शाहिद। खरगोन जिले में इन दिनों भीषण गर्मी के चलते आम जनजीवन प्रभावित हो रहा है। नवतपा के पहले गर्मी ने पिछले वर्षों के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। तापमान 45 से 46 डिग्री के आसपास चला गया है। चिकित्सक भी लोगों को सलाह दे रहे हैं कि इन दिनों लू चल रही है, आवश्यक काम होने पर ही घर से बाहर निकलें। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की महत्वाकांक्षी योजना मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत जिले के कसरावद में 211 बेटियों का सामूहिक विवाह का आयोजन किया गया। समारोह में प्रदेश के कृषि और जिले के प्रभारी मंत्री कमल पटेल, सांसद गजेंद्र सिंह पटेल, कसरावद के विधायक पूर्व मंत्री सचिन यादव, पूर्व विधायक आत्माराम पटेल, महेश्वर पूर्व विधायक राजकुमार मेव, जिला पंचायत सीईओ दिव्यांक सिंह, एसडीएम संघ प्रिय सहित अधिकारी, कर्मचारी और आमजन बड़ी संख्या में मौजूद थे। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद अब मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के निर्देश अनुसार जिले में नगरीय निकायों और पंचायत चुनाव को लेकर तैयारी शुरू हो गई है। जिले में निकाय चुनाव को लेकर रिटर्निंग और सहायक रिटर्निंग अधिकारी नियुक्त कर दिए गए हैं। जिले के छह नगरीय निकायों में निर्वाचन 2022 की कार्यवाही सुचारू रूप से निर्वहन करने के लिए रिटर्निंग और सहायक रिटर्निंग अधिकारियों को नियुक्त किया है। इसी प्रकार जिले में त्रिस्तरीय पंचायतों के आम निर्वाचन 2022 की कार्यवाही सुचारू रूप से संपन्न करने के लिए भी कलेक्टर ने रिटर्निंग एवं सहायक रिटर्निंग अधिकारियों को नियुक्त किया है। पिछले दिनों खरगोन जिले के रावेर खेड़ी में अजय योद्धा बाजीराव पेशवा की दो सौ बयासीवीं पुण्यतिथि पर समारोह का आयोजन प्रभारी मंत्री और प्रदेश के कृषि मंत्री कमल पटेल की मौजूदगी में आयोजित किया गया। इस दौरान अजय योद्धा बाजीराव को याद करते हुए मंत्री पटेल ने कहा कि प्रदेश सरकार समाधि स्थल का सर्वांगीण विकास करेगी, साथ ही यहां पर सैनिक स्कूल खोलने के प्रयास किए जाएंगे। खरगोन जिले के बड़वाह में गत दिनों आयोजित स्वास्थ्य मेले में प्रदेश के कृषि और जिले के प्रभारी मंत्री कमल पटेल भी शामिल हुए। इस दौरान मंत्री पटेल ने कहा कि राज्य सरकार प्रदेश की सभी तीन सौ तिरासी विकास खंडों में स्वास्थ्य मेले आयोजित कर रही है। खरगोन में पिछले दिनों प्रदेश के श्रम विभाग के प्रमुख सचिव सचिन सिन्हा ने कलेक्टर सभाकक्ष में जिले के आकांक्षी जनपदों की समीक्षा बैठक ली।
KHARGAON जिले में 10 अप्रैल को रामनवमी के जुलूस पर पथराव के बाद आगजनी और भड़की हिंसा के बाद अब सामान्य हालात हैं। शहर में 24 दिन कर्फ्यू रहने के बाद अब खरगोन शहर शांति की राह पर लौट गया है। खरगोन शहर में पिछले दिनों खाद्य सुरक्षा विभाग ने बड़ी कार्रवाई करते हुए तीन प्रतिष्ठानों पर एफआईआर दर्ज कराई। खाद्य सुरक्षा अधिकारी ने प्रतिष्ठानों पर खाद्य एवं औषधि नियमों के तहत पर्याप्त साफ सफाई नहीं पाए जाने पर बड़ी कार्यवाही की है। खरगोन जिले में भी 9 से 23 मई तक लोगों की जागरूकता के लिए डेंगू पखवाड़ा अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान के तहत पिछले दिनों एक कार्यशाला का आयोजन कर एएनएम और आशा कार्यकर्ता को डेंगू पखवाड़े के अंतर्गत की जाने वाली गतिविधियों की जानकारी दी गई थी। पखवाड़े के दौरान इन दिनों एएनएम और आशा कार्यकर्ता घर घर जाकर मलेरिया, डेंगू की जानकारी एवं लार्वा सर्वे का कार्य भी किया जा रहा है। साथ ही लोगों को डेंगू के प्रति जागरूक किया जा रहा है। खरगोन शहर में संजय नगर की युवती लक्ष्मी की शादी सरकार कराने जा रही है। पिछले दिनों लक्ष्मी से प्रभारी मंत्री कमल पटेल की वीडियो कॉल पर चर्चा के बाद यह फैसला लिया गया है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने भी लक्ष्मी से बात करके शादी कराने का भरोसा दिलाया है। खरगोन जिले में सरकार की मंशा अनुरूप इन दिनों कॉलेज चलो अभियान नई शिक्षा नई उड़ान कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। जिले में निर्देश अनुसार उच्च शिक्षा विभाग से जुड़े शिक्षाविदों के द्वारा युवाओं को कॉलेज चलें अभियान को लेकर प्रेरित किया जा रहा है। खरगोन जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।